हेलो इंडिया, तो कैसे हो आप लोग? सबसे पहले मैं आपको अपने ही चैनल Knowledge Club में स्वागत करता हूं। मुझे उम्मीद है कि आप लोग सब बढ़िया होंगे और अपनी पढ़ाई बहुत अच्छी तरह से कर रहे होंगे। थंबनेल तो आपने देख ही लिया होगा। आज हम लोग इस बेस्ट ऑफ 20 में कुछ MISCELLANY क्वेश्चन के बारे में जानेंगे जिसकी एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। ये किसी भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं सरप्राइज क्वेश्चन के तौर पे। तो मैं आपसे यही कहूँगा कि वीडियो एंड तक देखें ताकि आपसे कोई, कोई भी क्वेश्चन मिस ना हो। और एक चीज़ और, अगर आपने मेरी पहली वीडियो नहीं देखी है तो आप जाके इसे देख सकते हो। Then let's start with our first question. Okay, our question is on the screen. The first question is first Indian ICS officer. Who was the first Indian, Indian ICS officer? ठीक है, तो इसका आंसर अगर आपको पता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके बताएं। ठीक है, और आंसर इसका क्या देखते हैं, आंसर है Satyendra Nath Tagore. Satyendra Nath Tagore was the first Indian ICS officer. ICS का फुल फॉर्म है इंडियन सिविल सर्विस। ठीक है, सेकेंड क्वेश्चन क्या देखते हैं, सेकेंड क्वेश्चन है the first president of constituent assembly. Bharat के प्रथम राष्ट्रपति कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के कौन थे? ठीक है, तो आंसर है doctor Rajendra Prasad. Doctor Rajendra Prasad was the first president of constituent assembly. ठीक है, now we should go ahead for a third question. Third question क्या देखते हैं, थर्ड क्वेश्चन है who was the first speaker of Lok Sabha. Question क्या है, फर्स्ट स्पीकर ऑफ लोकसभा। ठीक है, तो आंसर इसका देखते हैं, आंसर क्या है, आंसर है इसका G V Mavalankar. G V Mavalankar was the first speaker of Lok Sabha. ठीक है, और फोर्थ क्वेश्चन क्या है, फोर्थ क्वेश्चन को देखते हैं। फोर्थ क्वेश्चन है first president of Indian Republic. Who was the first president of Indian Republic? तो आंसर है इसका doctor Rajendra Prasad. Doctor Rajendra Prasad was the first president of Indian Republic. मैं बार बार इसको इसलिए पढ़ रहा हूँ ताकि आप इसे यहीं पे याद कर लो, बढ़िया रहेगा, बात के लिए इसे छोड़े ही नहीं, इसलिए मैं क्वेश्चन और आंसर को बार बार पढ़ देता हूँ। ठीक है, तो फिफ्थ क्वेश्चन क्या है, फिफ्थ क्वेश्चन है first prime minister of India. Who was the first prime minister of India? Bharat के स्वर, सर्वप्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? तो आंसर है पंडित जवाहरलाल नेहरू, पीटी जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, was the first prime minister of India. ठीक है, now sixth question. Sixth question is what, who was the first home minister of independent India? Home minister बोले तो गृह मंत्री, भारत के गृह मंत्री कौन थे? सर्वप्रथम, सर्वप्रथम स्वतंत्र भारत के गृह मंत्री कौन थे?
इस क्वेश्चन का हिंदी है, ठीक है। आंसर अगर आपको पता है तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करें, ठीक है। आंसर इसका होगा Sardar Vallabh Bhai Patel. Sardar Vallabh Bhai Patel was the first home minister of independent India. Question क्या था? First home minister of independent India. Answer क्या है? Sardar Vallabh Bhai Patel was the first home minister of independent India, ठीक है। सेवेंथ क्वेश्चन के आगे हम लोग चलते हैं। सेवेंथ क्वेश्चन क्या है? First vice president of independent India, स्वतंत्र भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? ठीक है, तो आंसर क्या है? आंसर है doctor S Radhakrishnan. Full form doctor Sarvepalli Radhakrishnan, first vice president of independent India के थे, ठीक है। एट्थ क्वेश्चन क्या है? First chief of air staff, who was the first chief of air staff? तो आंसर है इसका air marshal sir Thomas Elmhirst. Answer is air marshal sir Thomas Elmhirst was the first chief of air staff, ठीक है। नाइन्थ क्वेश्चन क्या है? नाइन्थ क्वेश्चन है first Indian air chief of India, who was the first Indian air chief of India? तो आंसर इसका है एयर मार्शल सुब्रोतो मुखर्जी, ठीक है। अब दोनों क्वेश्चन में कंफ्यूज मत होना, एट्थ और नाइन्थ क्वेश्चन में कंफ्यूज मत होना, दोनों के क्वेश्चन और आंसर लगभग सेम ही है, ठीक है, मिलते जुलते हैं, तो इसे ठीक तरह से याद कर लेना, ठीक है, कंफ्यूज मत होना। नाइन्थ क्वेश्चन का क्या है answer? Air marshal Subroto Mukherjee was the first Indian air chief of India, ठीक है। तो टेंथ क्वेश्चन क्या है? टेंथ क्वेश्चन को देखते हैं। टेंथ क्वेश्चन है first British to visit Mughal court, वो कोर्ट किसका था? जहांगीर का था, ठीक है। The question is who was the first British to visit Mughal court? Court किसका था? कोर्ट ऑफ जहांगीर का था, ठीक है। कोर्ट मतलब समझ रहे हो ना, सभा। The answer is William Hawkins in 1609 was the first British to visit Mughal court, ठीक है, कोर्ट ऑफ जहांगीर, ठीक है। And the 11th question is first Asian game organized. Where was the first Asian Games organized and when it was organized first time? Uh, इस क्वेश्चन का मतलब है कि सबसे पहले एशियन गेम्स को कहाँ ऑर्गेनाइज किया गया था और कब ऑर्गेनाइज किया गया था? तो इसका आंसर है न्यू दिल्ली। न्यू दिल्ली में फर्स्ट एशियन गेम्स ऑर्गेनाइज हुआ था और 1951 ईस्वी में इसे किया गया था, ठीक है। ट्वेल्थ क्वेश्चन क्या, ट्वेल्थ क्वेश्चन देखते हैं। ट्वेल्थ क्वेश्चन है इंडियाज फर्स्ट इलेक्शन कमिश्नर। तो who was the India's first election commissioner? आपको पता होना चाहिए इसका आंसर, अगर नहीं पता है तो मैं अभी बता ही दे रहा हूँ, ठीक है।
The India first election commissioner was Sukumar Sen. Sukumar Sen was the first India election commissioner, ठीक है। थर्टीन, थर्टीन क्वेश्चन है, who was the first Muslim president of Indian National Congress? The question is first Muslim president of Indian National Congress. Answer क्या है इसका? Badruddin Tyabji. Answer is Badruddin Tyabji. Badruddin Tyabji was the first Muslim president of Indian National Congress, ठीक है। और फोर्टीन क्वेश्चन क्या है हमारा? फोर्टीन क्वेश्चन है first person to submit the proposal of Indian independence in a Congress session, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हम लोग देखते हैं क्या होगा। इसका आंसर है Maulana Hasrat, Hasrat Mohani. Answer is Maulana Hasrat Mohani was the first person to submit the proposal of Indian independence in a Congress session. वो उ-, उस व्यक्ति का ये नाम पूछ रहे हैं जिन्होंने, जिन्होंने कांग्रेस सेशन में भारत, स्वतंत्र भारत के लिए अपना प्रस्ताव पेश किया था, ठीक है। तो फिफ्टींथ क्वेश्चन क्या है वो देखते हैं। फिफ्टींथ क्वेश्चन है India first organise university. India first organise university, Bharat में पहला यूनिवर्सिटी का, आ, कौन सी स्थापना की गई थी? पहली यूनिवर्सिटी भारत की कौन सी थी? बोले तो विश्व महाविद्यालय। तो इसका आंसर है सिक्सटीन का Nalanda university. Nalanda university was the first India organised university, ठीक है। इंडिया की पहली यूनिवर्सिटी थी, ठीक है, नालंदा यूनिवर्सिटी, ठीक है। सिक्सटीन क्वेश्चन क्या है? सिक्सटीन क्वेश्चन को देखते हैं। सिक्सटीन क्वेश्चन है first Indian to climb Mount Everest without oxygen cylinder, ठीक है। उस पहले भारतीय का नाम बताना है जिन्होंने क्लाइंब की थी Mount Everest without oxygen cylinder के, बिना ऑक्सीजन सिलेंडर के ही उन्होंने माउंट एवरेस्ट को चढ़ा था, ठीक है। तो वो पहले भारतीय कौन थे देखते हैं। पहले भारतीय वो थी शेरपा पू डोरगी, ठीक है। इनका नाम है Sherpa Pu Dorjee. Sherpa Pu Dorjee was the first Indian to climb Mount Everest without oxygen cylinder, ठीक है। अब सेवनटीन्थ क्वेश्चन देखते हैं। सेवनटीन्थ क्वेश्चन क्या है? सेवनटीन्थ क्वेश्चन है first foreign recipient of Bharat Ratna. वो प्रथम विदेशी का नाम बताइए जिन्होंने भारत रत्न प्राप्त की है, ठीक है। तो इसका आंसर है Khan Abdul Ghaffar Khan. Khan Abdul Ghaffar Khan was the first foreign recipient of Bharat Ratna, ठीक है। एटीन्थ क्वेश्चन क्या है? एटीन्थ क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। एटीन्थ क्वेश्चन है first Indian recipient of Nobel prize in economics. वह पहले भारतीय का नाम बताइए जिन्होंने अर्थशास्त्र में नोबेल प्राइज प्राप्त किया है। तो इसका आंसर है doctor Amartya Sen. Doctor Amartya Sen was the first Indian recipient of Nobel prize in economics. Economics, economics में सब जानते हैं अर्थशास्त्र और रिसिपेंट मतलब प्राप्त करना, ठीक है।
अब नाइनटीन क्वेश्चन देखते हैं और नाइनटीन क्वेश्चन के बाद एक लास्ट ट्वेंटी क्वेश्चन, वही हमारा एंडिंग होगा, ठीक है। नाइनटीन क्वेश्चन है, first test tube baby of India, Bharat का सर्वप्रथम test tube baby of India कौन है? मतलब भारत का सर्वप्रथम बच्चा का नाम बताइए जो टेस्ट ट्यूब के द्वारा बर्थ हुआ, टेस्ट ट्यूब के द्वारा उसका बर्थ हुआ है, ठीक है। तो आंसर है इसका Harsha Chavda. Harsha Chavda was the first test tube baby of India, ठीक है। इसे तो आप बिल्कुल याद रखो। Who was the first test tube baby of India, Harsha Chavda, ठीक है। ट्वेंटी क्वेश्चन क्या है हमारा, लास्ट क्वेश्चन है ये, इसी पे हम लोग वीडियो की एंडिंग लेंगे। तो क्वेश्चन है, ट्वेंटी क्वेश्चन है, first army institute of information technology founded. इसके कहने का मतलब है सबसे पहले army institute of information technology की स्थापना कहाँ पे हुई थी, समझ गया। Where was first army institute of information technology founded, ठीक है। फाउंडेड मतलब कह सकते हैं स्थापना की कहाँ गई थी उसकी, ठीक है। तो आंसर है इसका हैदराबाद। आंसर है Hyderabad. First army institute of information technology Hyderabad में आ, हुआ, हैदराबाद में इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। तो यहीं पे मैं आपसे एंडिंग लेता हूँ, ठीक है। और मैं कोशिश करूँगा कि नेक्स्ट वीडियो में जल्दी अपलोड कर दूँ। और अगर ला, लास्ट में यही मैं आपसे कहूँगा, अगर आपको वीडियोस अच्छी लगी है तो प्लीज़ आगे आपको क्या करना है आपको पता है, मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।